हेलो फ्रेंड्स, अगर आपका एक education channel है और आपका चैनल 2022 में मोनेटाइज नहीं हो पाया था तो आज का ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको 2023 में अपने चैनल को ग्रो कैसे करना है, किन गलतियों को कभी भी आपको नहीं करना है। अगर आप इन गलतियों को नहीं करते हैं तो आपका चैनल 100% मोनेटाइज होगा।
तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के अंदर में, आपको अपने चैनल के अंदर में कुछ सेटिंग्स को इनेबल करना होगा, जो कि 90% लोग नहीं करते हैं क्योंकि उन्हें पता नहीं होता है। दूसरे नंबर पर देखिए, tips related to video sharing. जब हम चैनल स्टार्ट करते हैं तो हमें आइडिया नहीं होता है कि हमें वीडियो को शेयर कहां पर करना है और हम कहीं भी वीडियो को शेयर कर देते हैं, तो इसके बारे में हम थोड़ा सा बात कर लेंगे। तीसरा जो पॉइंट है, improve video and audio quality. आपको अपने वीडियो क्वालिटी और ऑडियो क्वालिटी पे ध्यान रखना होगा, कैसे इंप्रूव करना है सब कुछ मैं बताऊंगा। देखिए फोर्थ पॉइंट आपका है यूट्यूब का S.C.O, इसके बारे में बात करेंगे। फिफ्थ पॉइंट पे मैं आपको कुछ लाइंस बताऊंगा जिसको आपको हमेशा याद रखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि आपको अपने वीडियोज को शेयर कहां पे करना है। तो जब हम YouTube चैनल स्टार्ट करते हैं तो हम वीडियो को कहीं भी शेयर कर देते हैं। कहीं भी शेयर करने का मतलब क्या है, तो देखिए कभी-कभी तो ये होता है कि हम अपना वीडियो का स्टेटस ही लगा देते हैं। तो स्टेटस लगाने से होता क्या है, तो कोई भी उस लिंक पर क्लिक करता है, लेकिन जैसे ही क्लिक करता है तो हमारा एजुकेशन वीडियो स्टार्ट हो जाता है और एजुकेशन वीडियो को सभी लोग देखना पसंद नहीं करते हैं, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट बात तो आपको स्टेटस कभी भी नहीं लगाना है और वीडियो को शेयर आप वहीं पे कीजिए जहां पर लोग कम से कम 50% आपके वीडियोज़ को देख रहे हो। ऐसा नहीं कि आप चाचा चाची मामा मामी इस इन जगहों पर आप शेयर कर दिए, उन लोगों को तो पढ़ाई से कोई मतलब है नहीं और आपका वीडियो का जो इम्प्रेशन है ना मेरे भाई, यहीं पे चला गया, आपका वो वीडियो कभी रन नहीं करेगा। इसलिए आपको शेयर बिल्कुल नहीं करना है। शेयर करना है, कहाँ पे करना है मैं आपको सब कुछ बताऊंगा। तो देखिए सबसे पहले आपको एक ग्रुप बनाना होगा। यदि कोई ग्रुप है तो आप उसमें ऐड हो जाइए जहां पर सिर्फ स्टूडेंट्स होने चाहिए और वहां पर आप क्या कीजिए कि अपने वीडियोस का लिंक शेयर कीजिए। I hope आप समझ गए होंगे कि आपको वीडियो को शेयर कहाँ पे करना है। और देखिए नेक्स्ट है हमारा improve video and audio quality. आपको सबसे पहले वीडियो क्वालिटी को इम्प्रूव करना होगा। वीडियो क्वालिटी को हम इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं, तो देखिए वीडियो क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए सबसे पहले आपको प्रोफेशनल वीडियो बनाना होगा और उसके लिए एप्लीकेशन भी प्रोफेशनल चाहिए। तो मैं इसके लिए एक लिंक दे दूंगा, ठीक है, एक व्हाइट बोर्ड का। आप वहां पर यदि वीडियोस बनाएंगे तो आपको लगेगा कि आप डिजिटल बोर्ड में पढ़ा रहे हो। तो आप अपने वीडियो क्वालिटी को इम्प्रूव जरूर करें। और ऑडियो क्वालिटी को आप इम्प्रूव कैसे कर सकते हो, आप कितना भी महंगा माइक ले लो, आपका ऑडियो क्वालिटी कभी भी इम्प्रूव नहीं होगा जब तक आप अपने मतलब बोलने के स्टाइल में इम्प्रूव नहीं करोगे। आपको पूरा खुल के बोलना है, पूरा कॉन्फिडेंस के साथ बोलना है। कुछ लोग तो होते हैं कि अपने मुंह में ही बोलते हैं, बाहर आवाज़ भी नहीं निकल पाना है। पूरा कॉन्फिडेंस के साथ बोलिए, निधड़क बोलिए, जो भी आप बोल रहे हैं। अगर खराब क्वालिटी का भी अगर माइक रहे ना, तो यदि आप अच्छा से बोलते हैं तो आपका वॉइस पूरा क्लियरली रिकॉर्ड होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। कोई भी आपके चैनल पर आता है कोई भी स्टूडेंट, तो सबसे पहले आपका ऑडियो क्वालिटी और वीडियो क्वालिटी को देखता है। यदि ये दोनों अच्छा है तो आपका 100% सब्सक्राइबर बढ़ेगा। देखिए चौथा पॉइंट जो है यूट्यूब का S.C.O. तो देखिए यूट्यूब का S.C.O में होता क्या है, तो टाइटल, डिस्क्रिप्शन, थंबनेल आपको कैसे लगाना है, तो मैं इस पर वीडियो बना चुका हूं, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप देख लीजिएगा। सबसे पहले आप देखिएगा कि आपको Whiteboard का यूज कैसे करना है, कौन सा, उसका भी मैं लिंक दूंगा, YouTube S.C.O का लिंक दे दूंगा। और तो चलिए अब हम देख लेते हैं आखिर किन किन सेटिंग्स को हमें इनेबल करना होगा, उसके बाद हम बात करेंगे फिफ्थ पॉइंट की ओर। इंपॉर्टेंट सेटिंग्स को इनेबल करते हैं। सेटिंग्स को इनेबल करने के लिए आपको क्रोम ब्राउजर को अपने मोबाइल में ओपन कर लेना है। देन आपको सर्च करना है youtube.com। तो youtube.com हम यहाँ पर सिंपली सर्च करेंगे। देन आपको करना क्या है कि अपने मोबाइल को डेस्कटॉप साइट में कर लेना है। तो डेस्कटॉप साइट में हम करते कैसे हैं देख लीजिए, आपको स्क्रीन में सब कुछ दिखाया जा रहा है। उसके बाद देखिए आपको अपने चैनल के लोगो में क्लिक करना होगा। तो आपका चैनल का लोगो सबसे ऊपर में कॉर्नर में दिखाई दे रहा होगा। यहाँ के बाद आपको योर चैनल में क्लिक करना है। तो योर चैनल में जैसे आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पर आपको कस्टमाइज चैनल में क्लिक करना होगा। देन देखिए लेफ्ट साइड में आना है। लेफ्ट साइड में आने के बाद देखिए यहाँ पर आपको एक सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा, ध्यान से देखिएगा। सेटिंग के ऑप्शन में जाने के बाद यहीं से हम सारे सेटिंग्स को इनेबल करेंगे। तो सबसे पहले हम जाएंगे चैनल में। चैनल के अंदर में जाने के बाद देखिए यहाँ कंट्री ऑफ रेसिडेंस, आप किस देश के निवासी हैं, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपने कंट्री को सिलेक्ट करना होगा। तो मैं यहाँ से इंडिया को सिलेक्ट कर लेता हूँ। देन देखिए यहाँ पर कीवर्ड्स है, आपका ये बॉक्स खाली होगा अभी, ठीक है। तो कीवर्ड्स में आपको क्या फिल करना है, तो आपको अपने चैनल को नाम को डालना है। लोग आपके चैनल को किन किन नाम से सर्च कर सकते हैं। जैसे मेरा चैनल का नाम है Mr Ranjeet bhaiya, मिस्टर रंजीत भी लोग सर्च कर सकते हैं, रंजीत भैया कर सकते हैं, रंजीत कर सकते हैं। यानी आपको दिमाग लगाना होगा कि आपको लोग किन किन नामों से जानते हैं। तो कम से कम 7 से 8 यहाँ पर लिखेंगे आप टैक्स को। देन आपको क्या करना है, एडवांस सेटिंग में देखिए ऊपर में एडवांस सेटिंग है, एडवांस सेटिंग में जाना है और यहाँ से आपको कुछ सेटिंग्स को करना है। तो देखिए ये जो है no set this channel as not made for kids, यानी आप अपने चैनल पर बच्चों से संबंधित वीडियो कभी भी नहीं बनाएंगे, ये आपको यहाँ पर क्लियर करना होगा, यानी इसमें टिक लगा दीजिएगा। देन जाएगा, ठीक है। देन आपको सिंपली सेव का बटन नीचे दिखेगा, सिंपली आपको सेव वाले बटन में क्लिक कर देना है, आपका सारा कुछ सेव हो जाएगा। तो मेरा ऑलरेडी सेव है, मैं क्लोज कर देता हूँ। देन आपको क्या करना है ध्यान से देखिए, तो फिर से हम सेटिंग में ही आ जाएंगे।
और इस बार हम देखिए कहाँ पर जाने वाले हैं, अपलोड डिफॉल्ट्स में जाएंगे। तो अपलोड डिफॉल्ट में जाने के बाद देखिए यहाँ पर एडवांस सेटिंग का एक ऑप्शन है। तो एडवांस सेटिंग में ध्यान से समझिएगा, सबसे पहले आपको लाइसेंस को सिलेक्ट करना होगा। तो यहाँ से आपको YouTube sorry standard YouTube licence को सेलेक्ट करना है। देन देखिए आपको अपने चैनल के कैटेगरी को सिलेक्ट करना होगा। यूट्यूब को बताना है आपको कि आपका किस कैटेगरी का चैनल है, ताकि उसी कैटेगरी के ऑडियंस के पास आपके वीडियो पहुंच सके और तभी पब्लिक आपके वीडियोस को वॉच करेगी, ठीक है। तो यहाँ से देखिए सभी कैटेगरी का लगभग चैनल है, तो आपका एजुकेशन है तो यहाँ पर आप education channel को सेलेक्ट कर लेंगे। मेरा साइंस एंड टेक्नोलॉजी है तो यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे। देन देखिए नीचे लैंग्वेज है, आपसे लैंग्वेज पूछा जा रहा है, तो यहाँ से आप हिंदी को सेलेक्ट कर लेंगे। बहुत से लैंग्वेज आपको देखने को मिल जाएंगे। तो देखिए उसके नीचे यहाँ पर देखिए कैप्शन सर्टिफिकेट, तो यहाँ से आपको नन को सेलेक्ट करना है। टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज, तो आपका जो टाइटल और डिस्क्रिप्शन है उसको आप किस लैंग्वेज में लिखेंगे वो आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ से मैं इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ। यदि आप हिंदी में अपना टाइटल और डिस्क्रिप्शन लिखते हैं तो आप हिंदी को सेलेक्ट कर लीजिएगा। और सिंपली आपको फिर से क्या करना है, बिल्कुल सही, नीचे एक सेव का बटन है, आपको सेव में क्लिक कर देना है, आपका सारा डिटेल्स सेव हो जाएगा। देखिए कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो कि आपको हमेशा याद रखना है। तो देखिए यूट्यूब में जब आप वीडियोज अपलोड करते हैं तो आपको एक बेस बना लेना है, ठीक है, एक रूटीन बना लेना है कि आपको कितने दिन में वीडियोस को अपलोड करना है। और ये जो आपका 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम है, सिर्फ आपको इसके पीछे नहीं रहना है, ठीक है। आप एक प्रोफेशनल वीडियो बनाइए, बस आपको ये सोचना है कि आपको अपने चैनल को बहुत बड़ा करना है। फिर ये जो 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटा वॉच टाइम है ना, ये आपको कुछ भी नहीं लगने लगेगा, ठीक है। तो आपको कभी भी डिमोटिवेट नहीं होना है, रेगुलर बेस पे वीडियो बनाइए। और किसी भी तरह का कोई भी आपको हेल्प की ज़रूरत हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा Instagram का, आप वहाँ भी हमसे बात कर सकते हैं। तो हर जगह मैं सपोर्ट करने के लिए तैयार हूँ।